नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में पीजीटी समेत अन्य परीक्षाओं की हो सीबीआई जांच। नेता प्रतिपक्ष अमर कुमार बाउरी ने बीजेपी प्रदेश कार्यालय में सोमवार को प्रेस वार्ता कर राज्य सरकार पर निशाना साधा है। उन्होंने राज्य सरकार के संरक्षण में युवाओं की नौकरी बेचे जाने का आरोप लगाया। उन्होंने पीजीटी समेत अन्य परीक्षाओं की सीबीआई से जांच कराने की मांग की है। उन्होंने कहा है कि सरकार युवाओं को नौकरी दे नहीं रही है, बल्कि नौकरियां बेच रही है। परीक्षाओं में हुई धांधली की सीबीआई से जांच कराई जाए, इसके लिए वे केंद्रीय मंत्री से पत्राचार भी करेंगे। Jharkhand का युवा खुद को ठगा महसूस कर रहे हैं। बता दें, नेता प्रतिपक्ष अमर कुमार बाउरी ने कहा है कि युवाओं को सपने दिखाकर राज्य की जनता से झूठ बोलकर सत्ता में आई जेएमएम, कांग्रेस और राजद की सरकार के खिलाफ अब युवा आक्रोशित हैं, क्योंकि ठगबंधन सरकार ने अब तक जो भी परीक्षाएं ली है उन सभी परीक्षाओं में गड़बड़ियां सामने आई है। ऐसे में राज्य सरकार को चाहिए कि वो युवाओं के हित में इन सभी परीक्षाओं में हुई गड़बड़ियों की जांच सीबीआई से कराने की अनुशंसा करे। मुख्यमंत्री तीन जुलाई को 1500 शिक्षकों को देंगे नियुक्ति पत्र। Jharkhand के नौ चयनित 1500 प्लस टू शिक्षकों को तीन जुलाई को नियुक्ति पत्र दिया जाएगा। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने इसकी तैयारी प्रारंभ कर दी है। मुख्यमंत्री चंपई सोरेन शिक्षकों को नियुक्ति पत्र देंगे। नियुक्ति पत्र वितरण समारोह दिन के 12 बजे से धुरवा स्थित प्रभात तारा मैदान में होगा। नियुक्ति पत्र वितरण समारोह में वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव, श्रम मंत्री सत्यानंद भोक्ता भी शामिल होंगे। राज्य में वर्ष 2022 में इकतीस सौ बीस प्लस टू शिक्षकों की नियुक्ति प्रक्रिया शुरू की गई थी। इनमें से प्रथम चरण में लगभग एक हज़ार शिक्षकों को इस वर्ष मार्च में नियुक्ति पत्र दिया गया था। Jharkhand के नौ चयनित शिक्षकों के प्रमाण पत्रों की जांच की प्रक्रिया पूरी हो गई है। बता दें, गणित, इतिहास, हिंदी, अर्थशास्त्र, संस्कृत, अंग्रेजी व वाणिज्य विषय के शिक्षकों को नियुक्ति पत्र दिया जाएगा। हेमंत सोरेन के आवास पर सत्ता पक्ष के विधायकों की बैठक कल। झामुमो कार्यकारी अध्यक्ष और पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के आवास पर बुधवार को सत्ता पक्ष के विधायकों की बैठक होगी। इसमें सभी विधायकों को उपस्थित रहने के लिए कहा गया है। इस पर सियासी सरगर्मी बढ़ गई है। माना जा रहा है कि बैठक में इंडिया गठबंधन विधानसभा चुनाव को लेकर रणनीति को धार देगा। यह भी चर्चा है कि हेमंत को नेतृत्व सौंपने पर भी विधायक अपनी राय दे सकते हैं। बता दें, झामुमो महासचिव विनोद पांडे ने बैठक की जानकारी देते हुए कहा है कि जल्द ही पार्टी की केंद्रीय समिति की भी बैठक होगी। इन बैठकों में विधानसभा चुनाव की रणनीति पर मंथन होगा। कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने कहा है कि बैठक के दौरान सभी विधायक मौजूद रहेंगे। बता दें कि हेमंत सोरेन ने भी कहा है कि कार्यकर्ता चुनाव तैयारी में जुट जाएं। विधायकों को कहा गया है कि पाँच माह बाद हेमंत सोरेन जेल से बाहर आए हैं और वह गठबंधन के विधायकों से मिलकर राजनीतिक परिस्थितियों पर विचार विमर्श करना चाहते हैं।
नए कानून के तहत राज्य में 33 केस दर्ज। Jharkhand समेत पूरे देश में सोमवार से तीन नए आपराधिक कानून लागू हो गए हैं। नए कानून के तहत पहला मामला ग्वालियर में रविवार रात करीब बारह बजकर दस मिनट पर दर्ज किया गया। बता दें, देर रात तक मिली जानकारी के अनुसार कानून लागू होने के पहले दिन रांची में दो समेत पूरे Jharkhand में तैंतीस मामले दर्ज किए गए हैं। जिलों से पुलिस मुख्यालय में अपडेट नहीं पहुंचे थे, ऐसे में आंकड़ा और बढ़ने के आसार हैं। Jharkhand में नए कानूनों को लेकर पुलिस ने एक कंट्रोल रूम बनाया है। जानकारी के अनुसार पहले दिन हजारीबाग और रामगढ़ में पाँच पाँच, पूर्वी सिंहभूम में चार, गिरिडीह में तीन, रांची, पलामू, लातेहार और साहेबगंज में दो दो के अलावा खूंटी, रामगढ़, धनबाद, देवघर, पाकुड़, गढ़वा, सिमडेगा, लोहरदगा में एक एक मामले दर्ज किए गए हैं। रांची में पहला मामला बरियातू थाना में बाइक चोरी का दर्ज किया गया। शादी समारोह में शामिल हुए सीएम चंपई ने सूखे की स्थिति पर किया ऐलान। गृह जिला सरायकेला खरसावां दौरे पर पहुंचे मुख्यमंत्री चंपई सोरेन ने रविवार को पैतृक घर जिलिंग गोड्डा में रात्रि विश्राम के बाद सोमवार को रांची रवाना हुए। रांची जाने से पूर्व सीएम चंपई सोरेन फिर से विधानसभा क्षेत्र राजनगर पहुंचे। राजनगर के सिजुलता में अपने चहेते कार्यकर्ता नींबू प्रधान के यहां उनके भतीजे की शादी समारोह में शरीक हुए। मुख्यमंत्री ने वर वधु को आशीर्वाद दिया। इस दौरान मानसून की देरी से उत्पन्न हो रही सुखाड़ की स्थिति पर मुख्यमंत्री ने कहा है कि बारिश न होने की वजह से किसानों को परेशानी न झेलनी पड़े, इसके लिए सरकार वैकल्पिक कृत्रिम सिंचाई की व्यवस्था कर रही है। बहुत जल्द राजनगर एवं आसपास के चिन्हित जगहों पर पाइपलाइन से अंडरग्राउंड सिंचाई की व्यवस्था समय पर धरातल पर उतरेगा, ताकि किसानों के खेतों में साल भर पानी पहुंच सके। लातेहार पुलिस ने जेजेएमपी के चार उग्रवादी को किया गिरफ्तार। लातेहार के छिपादोहर पुलिस ने प्रतिबंधित उग्रवादी संगठन जेजेएमपी के चार उग्रवादियों को हथियार के साथ गिरफ्तार करने में सफलता पाई है। चारों की गिरफ्तारी रविवार की छिपादोहर थाना क्षेत्र के बाघ टोला मोड़ के पास एंटी क्राइम चेकिंग अभियान चलाकर किया गया। गिरफ्तार उग्रवादियों में बीतन लोहरा पिता जगेश्वर लोहरा, लखन लोहरा पिता रूपन लोहरा और गुड्डू उर्फ मच्छेंद्र लोहरा पिता राम वृक्ष लोहरा व वीरेंद्र सिंह पिता महेश्वर सिंह शामिल हैं। इसकी जानकारी बरवाडीह डीएसपी वेंकटेश कुमार ने प्रेस वार्ता कर दी है। नौ वर्षों में इस बार जून में सबसे कम बारिश। Jharkhand में पिछले नौ वर्ष में बीते माह जून में सबसे कम बारिश हुई है। इस बार मानसून जून में एक दिन भी खुलकर नहीं बरसा। इस बार सात दिन में पूरे Jharkhand में छाने वाला मानसून जून में केवल उनचालीस फीसदी ही बरसा है। राज्य में इस दौरान तिहत्तर पॉइंट पाँच मिलीमीटर बारिश हुई है। इस बार का मानसून जून के दौरान 2019 के कमजोर मानसून से भी पिछड़ गया है। इस बार बारिश में कमी का प्रतिशत बढ़कर इकसठ फीसदी पहुंच गया। मौसम विभाग के अनुसार वर्ष 2016 के बाद से अब तक केवल दो बार ही मानसून सामान्य रहा है। इसमें एक बार 2021 में जून के दौरान चौंतीस फीसदी अधिक बारिश हुई। वहीं इस महीने में दो सौ अड़सठ पॉइंट छः मिलीमीटर बारिश हुई है, जबकि सात बरस यह कमजोर रहा है। खूंटी में पुलिस ने एक माओवादी को किया गिरफ्तार। खूंटी के अड़की पुलिस ने एक माओवादी सदस्य सादो उर्फ सादो हेम्ब्रम को गिरफ्तार की है। पुलिस ने उसके पास से माओवादी का 45 पीस पोस्टर और एक बैनर बरामद की है। इसकी जानकारी सोमवार को एसडीपीओ वरुण रजक ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दिया। उन्होंने बताया है कि गुप्त सूचना के आधार पर सादो हेम्ब्रम को उसके घर से गिरफ्तार किया गया। इस दौरान घर से बैनर और पोस्टर भी बरामद किया गया। वहीं एक बाइक भी जब्त की गई। एसडीपीओ ने बताया है कि वह लगातार माओवादियों के संपर्क में था। उसके घर से बरामद बैनर और पोस्टर का वह लोकसभा चुनाव के दौरान चुनाव बहिष्कार करने को लेकर उपयोग करने वाला था। हालांकि पुलिस और अर्धसैनिक बलों की सक्रियता के कारण वह बैनर पोस्टर कभी नहीं लगा सका। अबुआ आवास के लाभुकों के चयन में बरते पारदर्शिता। साहेबगंज जिले के तालझारी प्रखंड में सोमवार को हल्ला बोल कार्यक्रम का आयोजन किया गया। आजसू पार्टी के जिला महिला सचिव दुर्गावती देवी के नेतृत्व में प्रखंड मुख्यालय में कार्यक्रम का आयोजन किया गया। Jharkhand में व्याप्त भ्रष्टाचार, अफसरशाही और तानाशाही के खिलाफ जनता की मांगों को लेकर पूरे राज्य में आजसू पार्टी हल्ला बोल कार्यक्रम आयोजित कर रही है। बता दें, अबुआ आवास योजना के लाभुकों के चयन में पारदर्शिता समेत अन्य कई मांगों को लेकर प्रदर्शन किया गया। हल्ला बोल कार्यक्रम के बाद आजसू पार्टी की जिला महिला सचिव दुर्गावती के नेतृत्व में तालझारी प्रखंड के बीडीओ प्रतिनिधि को मांग पत्र सौंपा गया है। Jharkhand विधानसभा में भर्ती और प्रोन्नति का मामला कोर्ट में लंबित। Jharkhand विधानसभा में पूर्व स्पीकर इंदर सिंह नामधारी और आलमगीर आलम के कार्यकाल में नियुक्त हुए 400 से अधिक कर्मियों की बहाली पर सवाल उठे हैं। इससे संबंधित मामला हाई कोर्ट में भी चल रहा है। इसी बीच विधानसभा अपने चतुर्थ वर्गीय कर्मियों को कनीय सचिवालय सहायक और निम्न वर्गीय लिपिक के साथ साथ सुरक्षा प्रहरी पद पर प्रोन्नति करने जा रही है। प्रोन्नति के लिए 14 जुलाई को सीमित प्रतियोगिता परीक्षा केराली स्कूल में दिन के 11 से 2 बजे तक होगी। बता दें, परीक्षा में चतुर्थ वर्गीय कर्मचारी हिस्सा ले सकेंगे। परीक्षा पास होने पर वे कनीय सचिवालय सहायक के निम्न वर्गीय लिपिक के पद पर प्रोन्नति होंगे। सुरक्षा प्रहरी के लिए शारीरिक टेस्ट भी होगा। धन्यवाद।